Good morning students, welcome to my YouTube channel Biology Govind Sahay. Today's topic is property of genetic material DNA versus RNA. Already हम डिस्कशन कर चुके हैं जेनेटिक मटेरियल की डिस्कवरी के बारे में। सारे वीडियोज प्लेलिस्ट में है, आप वहां से देख सकते हैं। जेनेटिक मटेरियल ये एक्सपेरिमेंट्स तो हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, आरएनए भी होता है, प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल नहीं होता है। अब टुडेज टॉपिक, आज का जो टॉपिक है वो इसकी प्रॉपर्टीज को डिफाइन करता है कि जेनेटिक मटेरियल के अंदर ऐसी कौन कौन सी प्रॉपर्टी होनी चाहिए जिससे हम ये कह सकें कि वो इन नियमों को फॉलो करने वाला होना चाहिए। ऐसे मैंने फोर प्रॉपर्टी डिनोट की है। इन फोर प्रॉपर्टी जिसके अंदर पाई जाती है वो जेनेटिक मटेरियल की प्रॉपर्टीज अपने पास रखता है, यानी वो जेनेटिक मटेरियल के रूप में वर्क कर सकता है। फर्स्ट है self replication. DNA and RNA दोनों के अंदर सेल्फ रेप्लिकेशन की प्रॉपर्टी पाई जाती है। आगे के जब हम पढ़ेंगे steady replication, central dogma theory में हमने पढ़ा था, दिख रहा है, सेंट्रल डॉगमा थ्योरी में हमने पढ़ा था कि डीएनए मेक इटसेल्फ, डीएनए इसके समान ही अपनी एक कॉपी तैयार करता है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? रेप्लिकेशन। तो डीएनए ने अपने समान कॉपी तैयार कर ली, आरएनए भी अपने समान कॉपी तैयार कर लेता है। तो ये आरएनए एंड डीएनए दोनों के अंदर रेप्लिकेशन की प्रोसेस पाई जाती है। जब हम सेल डिवीजन पढ़ते हैं तो सिंथेसिस फेज के अंदर जो न्यूक्लियस डिवाइड होता है उससे पहले सेल डिवीजन में सिंथेसिस फेज आती है G1 S G2। तो एस फेज के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है वो सिंथेसिस होकर के जैसे डबल हो जाता है। तो जेनेटिक मटेरियल के अंदर फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि उसके अंदर रेप्लिकेशन की प्रॉपर्टी होनी चाहिए, वो अपने समान दूसरी कॉपी तैयार करने वाला होना चाहिए। और इस प्रॉपर्टी, यह प्रॉपर्टी डीएनए आरएनए दोनों में पाई जाती है, बट प्रोटीन्स के अंदर नहीं पाई जाती है। सेल्फ रेप्लिकेशन की जो प्रॉपर्टी है वो किसके अंदर नहीं पाई जाती है? प्रोटीन के अंदर नहीं पाई जाती है। प्रोटीन का फॉर्मेशन कैसे होता है ये हम आगे जब हम Replication, transcription and translation process पढ़ेंगे जब देखेंगे। एमआरएनए से प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है प्रोसेस बाय ट्रांसलेशन। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी की बात हो गई है ना। फर्स्ट रेप्लिकेशन की जो प्रॉपर्टी है वो ओनली डीएनए एंड आरएनए के अंदर पाई जाती है, प्रोटीन्स के अंदर नहीं पाई जाती है। यानी हमने एग्जाम किया, इसको जांचा परखा, तो ये प्रूव हुआ कि प्रोटीन के अंदर सेल्फ रेप्लिकेशन की प्रॉपर्टी नहीं पाई जाती है। तो पहले पॉइंट में कौन फेल हो गया? प्रोटीन फेल हो गया। तो इसका मतलब डीएनए और आरएनए ये दोनों ये गुण रखते हैं, तो उसके अंदर तो वो जेनेटिक मटेरियल्स के रूप में काम कर सकता है। ये चारों प्रॉपर्टी डीएनए एंड आरएनए के अंदर पाई जाती है। तो फर्स्ट is clear कि डीएनए एंड आरएनए बहुत दोनों के अंदर सेल्फ रेप्लिकेशन की कैपेसिटी पाई जाती है, but proteins does not have this ability, लेकिन प्रोटीन्स के अंदर यह एबिलिटी नहीं पाई जाती है। सेकंड है स्टेबिलिटी। सेकंड प्रॉपर्टी कौन सी है? स्टेबिलिटी। हमने ग्रिफिथ का ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल को अच्छे से ऑब्जर्व किया था। 1928 में उन्होंने एक्सपेरिमेंट की एक सीरीज ऑब्जर्व की थी ग्रिफिथ ने। स्ट्रेप्टोकोकस जो बैक्टीरिया था उस पर उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, तो वहां पर हमने देखा था कि जो एस स्ट्रेन बैक्टीरिया है वो हीट किल्ड हो चुका है और उसको जब are strain bacteria के साथ मिक्स किया जाता है तब एस स्ट्रेन बैक्टीरिया का कोई सब्सटेंस are strain bacteria के नेचर को चेंज कर देता है। Heat killed S strain bacteria जो कि हीट किल्डेड था, इसको मिक्स किया are strain bacteria के साथ में और इनके मिक्सचर को इंजेक्ट करवाया था माइस के अंदर, और माइस की क्या हो गई? डेथ हो गई ड्यू टू निमोनिया, डाई। यानी इससे क्या प्रूव हुआ कि वो जेनेटिक मटेरियल किसी भी लाइफ साइकिल या एज या किसी भी स्टेज के अंदर उसकी फिजियोलॉजी में चेंजेस नहीं हुआ। उसके अंदर जो एबिलिटी थी है एस स्ट्रेन बैक्टीरिया के अंदर जो डीएनए पाया जाता था उसका नेचर था, उसको जैसे ही प्रोटोप्लाज्म मिला तो उसने अपने प्रॉपर्टी को एक्सप्रेस कर दिया, यानी हीट किल्डेड करने के बाद भी वह अपनी प्रॉपर्टी को लॉस नहीं कर पाया। तो ये जेनेटिक मटेरियल की प्रॉपर्टी रहती है कि genetic material should be stable enough not to change with different stages, life cycle, age, with change and physical physiology of the organism. और ये अच्छे से हमने ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट में देख लिया कि जो हमारा एस स्ट्रेन था उसका जो जेनेटिक मटेरियल था उसने are strain को किसमें चेंज कर दिया था? एस स्ट्रेन के अंदर, यानी उसकी फिजियोलॉजी चेंज नहीं हुई थी जबकि उसको हमने हीट किल्डेड कर दिया था।
तो genetic material should be stable, most stable होना चाहिए जेनेटिक मटेरियल। जेनेटिक मटेरियल कैसा होना चाहिए? मोस्ट स्टेबल होना चाहिए। वो किसी भी लाइफ साइकिल या किसी भी स्टेज पर, किसी भी उम्र में उसका नेचर चेंज नहीं होना चाहिए। जेनेटिक मटेरियल ये प्रॉपर्टी प्रोटीन्स के अंदर नहीं पाई जाती है। प्रोटीन्स को आप हीटेड करेंगे तो वो डिनेचर हो जाता है, वो नष्ट हो जाता है, डेस्ट्रॉय हो जाता है, अपनी प्रॉपर्टी लॉस कर देता है। प्रोटीन के अंदर ये प्रॉपर्टी नहीं पाई जाती है। वर्सेज RNA एंड DNA, इनके बीच में भी हमें कंपैरिजन करना है। RNA एंड DNA में से कौन मोस्ट स्टेबल है, प्रश्न ये है। First genetic material DNA RNA दोनों में से कौन सा था? I think आप क्या सोचते हैं? डीएनए एंड RNA दोनों में से जो फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल था वो था RNA, और इसमें चेंजेस हुए जिससे most stable genetic material DNA का फॉर्मेशन हुआ। डीएनए एंड RNA में से फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल RNA था जिसमें कुछ चेंजेस हुए और स्टेबल जेनेटिक मटेरियल कौन बना? डीएनए। तो डीएनए एंड RNA दोनों में से मोस्ट स्टेबल कौन सा है, इसके हम कुछ पॉइंटों के बेस पर एक्सप्लेनेशन करते हैं। इस एक्सप्लेनेशन को समझने के लिए आप लोगों को डीएनए एंड RNA की स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। जब हमने पॉलीन्यूक्लियोटाइड चैन को डिस्कशन किया उस वक्त हमने इनके स्ट्रक्चर के बारे में बताया था। एक बार और अगेन मैं आप लोगों को बता देता हूं, जो डीएनए और RNA होते हैं ये इनके अंदर शुगर पाई जाती है दोनों में, पेंटोज, ये पेंटोज शुगर है, H O H H H H O H CH2OH and H। Figure को देख करके बताइए किसका हो सकता है डीएनए RNA का, सोच के देखिएगा। अभी मैं RNA का भी बना रहा हूं। RNA की स्ट्रक्चर्स दोनों के अंदर पेंटोज शुगर पाई जाती है, RNA के अंदर राइबोज शुगर पाई जाती है, डीएनए के अंदर डीऑक्सीराइबोज शुगर पाई जाती है। दोनों में डिफरेंस है CH2OH H। Numbering कर देते हैं, इजीली समझ में आ जाएगा। 1 position, second position, third position, fourth position और फिफ्थ पोजीशन। देखिएगा, no change during Griffith transforming principle. हम सबसे पहले डीएनए की प्रॉपर्टीज के बारे में देखते हैं। ये स्ट्रक्चर अपर is DNA और लोअर is RNA.
तो ये तो हमने फर्स्ट प्रॉपर्टी को तो अच्छे से देख लिया कि ट्रांसफॉर्मिंग जो ग्रिफिथ का ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल था उसमें डीएनए के नेचर में कोई चेंजेस नहीं हुआ, उसको हीट कर दिया। उसके बाद जैसे ही उसको फेवरेबल कंडीशंस मिली, साइटोप्लाज्म मिला, उसने अपना जो प्रॉपर्टी है उसको एक्सप्रेस कर दिया और are strand जो बैक्टीरिया था उसके नेचर को चेंज कर दिया और उसको एस स्ट्रैंड में चेंज कर दिया, जिससे वो निमोनिया जो डिजीज है उसका कॉजेज बन गया और माइस की डेथ हो गई, चूहे की मृत्यु हो गई। तो ये फर्स्ट रीजन आप लोगों को समझ में आया कि इसके नेचर में कोई चेंजेस नहीं होता है। हम बस से डीएनए और आरएनए का कंपैरिजन पढ़ रहे हैं। दूसरा thymine, thymine provide additional stability. जब हमने नाइट्रोजन बेस पढ़े थे, ट्रिक याद करो, एजी कट, क्या ट्रिक थी इसकी? AG cut, AG cut, AG cut. ये थे ना 5 नाइट्रोजन बेस। और किसी भी जेनेटिक मटेरियल, चाहे वो आरएनए हो या डीएनए हो, इन 5 में से कितने पाए जाते हैं? 4 जेनेटिक मटेरियल पाए जाते हैं। प्यूरिन जेनेटिक मटेरियल, एजी क्या है? प्यूरिन। प्यूरिन आरएनए और डीएनए दोनों में पाया जाता है। और साइटोसिन एंड थाइमिन ये डीएनए पाया जाता है, और साइटोसिन यूरेसिल किसमें पाया जाता है? आरएनए में पाया जाता है। ठीक है, तो ये जो थाइमिन है ये प्रोवाइड करता है एडिशनल स्टेबिलिटी। आरएनए में क्या पाया जाता है? यूरेसिल। तो यूरेसिल लेस स्टेबल होता है, यूरेसिल लेस स्टेबल होता है, but thymine is more stable. इसलिए DNA is a most stable molecules. ये चेंजेस हो गया क्योंकि आरएनए जो फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल और ये अनस्टेबल था और लाइबल, ये लाइबल एंड इजीली डिग्रेडेबल था आरएनए, आसानी से डिस्ट्रॉय होने वाला था और अनस्टेबल भी था, ज्यादा मोर स्टेबल ये नहीं था। तो फर्स्ट हो गया था कि ये नो चेंज होता है डीएनए और आरएनए में, यूरेसिल और डीएनए में थाइमिन होता है, और thymine provide extra additional stability to DNA, DNA को एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करवाता है। Next property, both strand are separated, both strand are separated at high temperature and come together when appropriate condition are provided. Transforming principle था, वही प्रिंसिपल है ले जाके हमारे पास, यानी डीएनए को हाई टेम्परेचर पर इसके बोथ स्ट्रैंड को सेपरेट किया जा सकता है। ये डीएनए है, तो जब इसको हाई टेम्परेचर दिया जाएगा तो इसके दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएंगे। ये देखो, इसके बोथ स्ट्रैंड में से ये इस प्रकार से सेपरेट हो जाएंगे। बट जैसे इनकी फेवरेबल कंडीशन आएगी, एप्रोप्रिएट कंडीशन आएगी, तो ये दोनों पास पास आ जाते हैं डीएनए, यानी हाई टेम्परेचर पर इनको सेपरेट किया जा सकता है और फेवरेबल कंडीशन पर दोबारा ये अपने पास पास आ जाता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण गुण है और ये कॉम्प्लीमेंट्री के कारण होता है। कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है तो आप लोग पता चल गया होगा आप लोगों को। पॉलीन्यूक्लियोटाइड में हमने पढ़ाया था कि AT ये कोई पॉलीन्यूक्लियोटाइड का नाइट्रोजन बेस है, ये सपोज 5' 3' एंड है, तो इसका अनादर चैन पर कौन से नाइट्रोजन बेस होंगे, ए के साथ T A G C T A, और ये होगा आपका 3' 5' 10। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री का गुण कहलाता है। याद आ गया? तो ये चैन पाई जाती है हाई टेम्परेचर पर, ये दोनों सेपरेट हो जाती है, फेवरेबल कंडीशन पर दोबारा ये लाई हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं एप्रोसिएट इन यानी फेवरेबल कंडीशन के अंदर। तो ये प्रॉपर्टीज किसके अंदर पाई जाती है? डीएनए के अंदर पाई जाती है। ठीक है, कुछ प्रॉपर्टीज थी जो कि डीएनए को मोर स्टेबल बनाती है, किसके कंपैरिजन? आरएनए के कंपैरिजन। एक बार अगेन, डीएनए मोर स्टेबल क्यों है? क्योंकि ये अपने फिजिकल फॉर्म में कोई भी चेंज नहीं होता है इसके अंदर। ये हमने विद प्रूफ ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट में एक्सप्लेन किया। थाइमिन प्रोवाइड करता है एडिशनल स्टेबिलिटी एंड इसके जो बहुत स्ट्रैंड रहते हैं उनका ये नेचर रहता है कि वो हाई टेम्परेचर पर सेपरेट हो जाते हैं और लो टेम्परेचर पर यानी फेवरेबल कंडीशन आने पर वो दोबारा अपनी जो मूल कंडीशन है उस पर वापस आ जाते हैं। RNA first property RNA. Second, OH group present at every nucleotide in RNA, और ये काफी एक्टिव ग्रुप होता है जो कि आरएनए को लाइवेबल यानी non stable and easily degradable, आसानी से टूटने वाला बनाता है, डिग्रेडेबल, डिस्ट्रॉयबल। ये देखिएगा दोनों शुगर डिनोट किया है इनके साथ, जैसे यहाँ पर नाइट्रोजन बेस ऐड हो जाएंगे 1 कार्बन पर और इधर 5 और 3 कार्बन पर फॉस्फेट ऐड हो जाएगा, तो ये क्या न्यूक्लियोटाइड बन जाएगी। सेकंड पोजीशन पर देखिएगा आरएनए में क्या है? OH ग्रुप। आरएनए में क्या है? OH ग्रुप, और डीएनए में क्या है? H group. बस यही OH ग्रुप देख नहीं रहा, आरएनए का जो ये सेकंड पोजीशन पर, कार्बन की सेकंड पोजीशन पर जो OH ग्रुप है, ये इसको लाइबल एंड डिग्रेडेबल बनाता है, अनस्टेबल एंड डिस्ट्रॉयबल बनाता है, यानी इसकी स्टेबिलिटी की प्रॉपर्टी को यही लेस करता है। और जब ये यहां से ऑक्सीजन ग्रुप हट गया तो इसने मोस्ट स्टेबल कंपाउंड डीएनए का फॉर्मेशन किया। यूरेसिल के बारे में पहले बता चुके हैं, ये लेस स्टेबल है और डीएनए में इसके स्थान पर थायमिन आ गया जो कि इसको मोर स्टेबल बना दिया। RNA is also now new catalytic property, इसके अंदर कैटालाइटिक प्रॉपर्टी भी है जो कि इसे रिएक्टिव बनाती है आरएनए के अंदर। कोई ऐसे एंजाइम का नाम जानते हो आप लोग जो आरएनए का आरएनए पॉलीमरेज, बहुत पढ़ेंगे हम ट्रांसक्रिप्शन में आगे जब आएगा, आरएनए पॉलीमरेज पूरा एंजाइम है। तो ये क्या है आरएनए के अंदर ये कैटालाइटिक प्रॉपर्टी भी पाई जाती है जो कि इसे रिएक्टिव बनाती है, मोस्ट सक्रिय बनाती है। तो ये स्टेबिलिटी की प्रॉपर्टी थी डीएनए वर्सेस आरएनए। तीसरा है म्यूटेशन। तीसरी प्रॉपर्टी क्या है? Mutation. Mutation is very necessary for variation. Mutation बहुत ही आवश्यक है किसके लिए? वेरिएशन के लिए। और किसी स्पीशीज में जब वेरिएशन होगा तो वो इवोल्यूशन के लिए वेरी इंपॉर्टेंट। इवोल्यूशन तभी होगा जब उस स्पीशीज के अंदर वेरिएशन होगा। तो थर्ड पॉइंट है म्यूटेशन। जेनेटिक मटेरियल की स्टेबिलिटी में ये हमने एक रिजल्ट निकाला कि जो डीएनए है वो लेस रिएक्टिव है लेकिन स्ट्रक्चरली रूप से वो मोर स्टेबल है। रिएक्टिव तो कम है डीएनए, लेकिन संरचनात्मक स्ट्रक्चरली रूप से वो मोर स्टेबल है डीएनए। और अदर टू प्रॉपर्टी, पहली है म्यूटेशन। म्यूटेशन ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, सडनली चेंजेस होते हैं और म्यूटेशन के लिए, म्यूटेशन के कारण क्या प्रोड्यूस होता है? वेरिएशन, है ना। वेरिएशन के लिए रेस्पॉन्सिबल टू फिनोमेना कौन थे? कमेंट बॉक्स में बताओ जल्दी सोच के। वेरिएशन के लिए जो रेस्पॉन्सिबल फिनोमेना थे, एक तो होता है क्रॉसिंग ओवर और दूसरा है म्यूटेशन। ये दोनों ही वेरिएशन यानी डिफरेंशिएशन, भिन्नता के लिए जिम्मेदार है। और जब किसी में डिफरेंशिएशन होगा, वेरिएशन होगा किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर, तभी उसका एवोल्यूशन होगा। तो बहुत डीएनए एंड आरएनए दोनों के अंदर ये कैपेबिलिटी है, एबिलिटी है। DNA and RNA are able to mutate, कि इनकी दोनों के अंदर म्यूटेशन की प्रॉपर्टी पाई जाती है। जब क्रॉसिंग ओवर होता है, जब डीएनए में जब सेल डिवीजन होता है तो क्रॉसिंग ओवर के कारण इनमें वेरिएशंस आते हैं। आरएनए भी अनस्टेबल और इसके अंदर म्यूटेट रेट फास्टर है फास्टर रेट RNA में ज्यादा पाई जाती है क्योंकि अनस्टेबल है, तो इसके अंदर म्यूटेशन की जो एबिलिटी है वो मोर होती है then DNA. यानी ये प्रश्न यहाँ से आता है, कई बार आया, नीट में भी आया है, सीबीएसई बोर्ड के एमसीक्यू में भी आ जाता है कि म्यूटेट रेट किसके अंदर फास्ट होती है, RNA वर्सेस DNA. तो ये आप लोगों को अच्छे से लर्न रखना है कि जो म्यूटेट रेट है वो किसके अंदर ज्यादा पाई जाती है, RNA के अंदर ज्यादा पाई जाती है। DNA में म्यूटेट रेट कम पाई जाती है, RNA के अंदर ये म्यूटेट रेट ज्यादा पाई जाती है क्योंकि इसकी जो स्ट्रक्चरली रूप से RNA लेस रिएक्टिव, स्ट्रक्चरली रूप से लेस स्टेबल है, यानी रिएक्टिव है RNA. Virus having RNA genome, viruses के अंदर RNA जीनोम पाया जाता है and having shorter life span mutated and evolve faster. RNA के अंदर जो वायरसेस वगैरह होते हैं उनमें ये RNA पाया जाता है। स्पैन यानी वायरस के अंदर भी RNA जीनोम पाया जाता है। इसकी जो लाइफ स्पान होती है वो काफी कम होती है और इसमें म्यूटेशन बहुत ज्यादा होता है, जिससे इसमें जो इवोल्यूशन है वो उसकी रेट बहुत ज्यादा होती है। आजकल जिसकी वजह ये ऑनलाइन क्लास है, वो तो बहुत समय से चली आ रही है ये ऑनलाइन क्लासेस का, लेकिन ये सब किसकी वजह से, कोरोना वायरस की वजह से। तो आपको उस कोरोना वायरस का आंसर यहाँ से ढूंढने की कोशिश कीजिएगा आप लोग। जनवरी में कोरोना वायरस आया था, ये महीना चल रहा है सितंबर 2020 का, लगभग 9 महीने 9 मंथ गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक इसकी वैक्सीन नहीं बनी है। तो उसका आंसर आपको यहाँ से मिल सकता है, क्योंकि जो कोरोना वायरस है उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल कौन सा है, वो भी तो वायरस है, RNA। ये जितने भी कोरोना वायरस है उनके अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है वो है RNA। तो RNA क्या होता है, ये मोर रिएक्टिव होता है, बहुत ही इसके अंदर म्यूटेट रेट फास्ट होती है और ये अपने रूप को बहुत जल्दी चेंज कर लेता है। इसलिए दुनिया भर के साइंटिस्ट लगे हुए हैं इसकी वैक्सीन या मेडिसिन ढूंढने के लिए, तभी इतनी जल्दी वैक्सीन बन नहीं पाती है। उसका मेन कारण क्या है, क्योंकि इसके अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है वो RNA है और RNA के अंदर म्यूटेशन रेट फास्ट रहती है, जिसके कारण ये अपने फॉर्म को बहुत जल्दी चेंज कर लेता है, इसके अंदर फास्टर इवॉल्वमेंट रहता है। यही कारण है कि जो कोरोना वायरस है उसकी वैक्सीन बनने में लेट हो रही है और उसकी दवाई नहीं बन पा रही है, क्योंकि इसके अंदर जो पाया जाने वाला जेनेटिक मटेरियल है वो RNA रहता है और RNA मोर रिएक्टिव है और मोर रिएक्टिव है, इसके अंदर म्यूटेट रेट फास्ट है, जिसके अंदर इसके रूप में चेंजेस बहुत जल्दी आ जाता है। तो हमें RNA वायरस, कोरोना वायरस के बारे में भी बहुत आंसर मिला यहाँ से।
नेक्स्ट जो है हमारा फोर्थ सबसे इंपॉर्टेंट है ना, ये प्रोटीन्स में नहीं पाया जाता है ये प्रॉपर्टी, एक भी प्रॉपर्टी का फॉलो नहीं करता है protein. To express itself in the form Mendelian character, ये मेंडेलियन ने बता दिया था कि भाई कोई तो फैक्टर है जो कि करेक्टर्स के लिए रेस्पॉन्सिबल है, जो कि one generation to next generation transfer होते हैं। बिल्कुल सही बात है। तो जो जेनेटिक मटेरियल है उसके अंदर ये एबिलिटी रहती है कि वो हेरिडिटी करेक्टर्स को या करेक्टर को एक्सप्रेस करने की एबिलिटी उसके अंदर होनी चाहिए। तो DNA to express itself in the form of Mendelian characters, और ये इजीली हम डिस्कशन कर चुके हैं। मेंडेलियन के एक्सपेरिमेंट में बहुत हमने देखा था कि जो करेक्टर है वो वन पीढ़ी से नेक्स्ट पीढ़ी तक ट्रांसफर होते हैं। डीएनए आरएनए और प्रोटीन, डीएनए से किसका निर्माण होता है? एमआरएनए का, ये सेंट्रल डॉगमा थ्योरी है। एमआरएनए से प्रोटीन का, कंप्लीट सेंट्रल डॉगमा थ्योरी जो कि क्रिक ने प्रपोज की थी। तो एमआरएनए आप लोग देख रहे हो, एमआरएनए डायरेक्टली एक्सप्रेस कर रहा है किसको? प्रोटीन को। किसके बजाय? डीएनए को। और DNA dependent on the RNA to express character, यानी डीएनए अपने करेक्टर को एक्सप्रेस करने के लिए किस पर डिपेंडेंट है? आरएनए पर, जबकि आरएनए स्वतंत्र रूप से प्रोटीन का फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये बात थी, जो एक्सप्रेशन है वो एमआरएनए तो डायरेक्टली प्रोटीन को एक्सप्रेस कर रहा है, यानी करेक्टर को एक्सप्रेस कर रहा है, बट डीएनए डायरेक्टली प्रोटीन को एक्सप्रेस ना करके किस पर डिपेंडेंट है? एमआरएनए पर। तो एक्सप्रेस करने की ये जो ट्रिक है वन वे एक्सप्रेशन, ये क्रिक ने प्रपोज की थी, सेंट्रल डॉगमा थ्योरी के नाम से जानी जाती है। एमआरएनए का निर्माण ट्रांसक्रिप्शन और एमआरएनए से प्रोटीन का निर्माण ट्रांसलेशन। तो अब जितने भी हमने डिस्कशन किए हैं इनसे एक कंक्लूजन, एक रिजल्ट निकलता है कि DNA is more stable for storage genetic information, क्योंकि डीएनए के अंदर स्टेबिलिटी मोर है तो जेनेटिक इंफॉर्मेशन को अपने यहाँ स्टोरेज करने के लिए बहुत ज्यादा यह मोर स्टेबल मटेरियल है। And RNA is better transmission of genetic material, ये बात हमें पता चल गई क्योंकि आरएनए डायरेक्टली प्रोटीन बनाता है। तो डीएनए और आरएनए दोनों के वर्सेस, दोनों के कंपैरिजन हमने स्टडी किया और ये रिजल्ट निकाला कि डीएनए और आरएनए में से कौन किसके लिए ज्यादा एबिलिटी रखता है। तो DNA is more stable, DNA is very important to stay, is more stable for storage of genetic information. किसी भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन को ये स्टोरेज रखने के लिए मोर स्टेबल है, जबकि RNA transmission of genetic information is better. RNA किसी भी हेरिडिटी कैरेक्टर को ट्रांसफर करने के लिए अधिक बेटर है, अधिक कंडीशन है। तो ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन की प्रॉपर्टीज थी जिसको हमने वन बाय वन स्टडी किया। 4 प्रॉपर्टीज थी। फर्स्ट है self replication, stability, mutation and expression to Mendelian character. One by one हमने देखा था कि प्रोटीन इन नियमों को, इन प्रॉपर्टीज को फॉलो नहीं करता है, इसलिए प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल नहीं है, जबकि आरएनए और डीएनए इन दोनों नियमों को, सॉरी इन 4 प्रॉपर्टीज को एक्सप्रेस करता है, इसलिए डीएनए और आरएनए दोनों ही जेनेटिक मटेरियल है। अब मैं आज के क्वेश्चन लिखता हूं बोर्ड पर, जिसका आंसर आप लोग कमेंट्स बॉक्स में देंगे। टुडेज क्वेश्चन बोर्ड पे नजर आ रहा है आप लोगों को। डीएनए स्ट्रैंड का ये 1 सीक्वेंस है, 5 डैश 3 डैश डायरेक्शन का ये सिंगल स्ट्रैंड है जिसके अंदर सीक्वेंस इस प्रकार से है। आपको फाइंड आउट करना है, राइट डाउन करना है the another sequence of complementary strand 3 dash 5 dash direction का, यानी ये 5 डैश 3 डैश है तो आपको इसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड 3 डैश 5 डैश डायरेक्शन ज्ञात करनी है और इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताओगे। सभी का धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। कोरोना में सभी खुश रहें और भगवान से दुआ करें ये बीमारी जल्द से जल्द जाए, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेज पढ़ाते हैं बट फिजिकल ये virtual classes is not better, ज़्यादा बेटर नहीं है। और फिजिकल फॉर्म में जब आप लोग हमारे आमने सामने बैठे होंगे तब पढ़ाने का, पढ़ने और पढ़ाने दोनों का ही महत्व बहुत ज़्यादा रहता है। तो इसलिए आप भी भगवान से दुआ करें कि ये बीमारी जल्द से जल्द जाए और आप लोग अपनी पढ़ाई को बनाए रखें। अगेन धन्यवाद सभी का। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगेन सभी का धन्यवाद।